नमस्कार स्वागत है आपका चोखा जैसा नाम वैसा स्वाद चलिए बनाते हैं यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा बैंगन या एक प्लांट चाकू की साहता से इसमें स्टेट करूँगी और इसमें छिली हुई लहसुन की कली इंसर्ट कर दोंगी करीब 5-6 कलियां इसी तरह से इसमें इंसर्ट कर लिए अब सर्षों का तेल हाथों की साहता से अच्छी तरह से बैंगन के उपर कोट कर दिया आज पर बैंगन को भूनने के लिए रख दिया जब तक बैंगन भूनता है दूसरी सबजियों की तैयारी रख लेते हैं यहां पर मेरे पास है देर इंज अद्रक का टुकड़ा इसे बारीक बारीक काट लेना है अद्रक ना से स्वाद बढ़ाएगा बलकि बैंगन को पचाने में भी मदद करेगा दो हरी मिर्च या ने हैं यह काफी तेज एन्हें बीच में से स्त्रिट करके में बारीक-बारीक काटूंगी हरी मिर्च या Pero laat koar आएंगी मिर्च का चोखे में बड़े पीसे में नहीं काटना है नहीं तो मुं में एक दम से तेज मिर्च का फेवर έगा बीच बीच में मैं बैगन को भी अलटते पलटते जा रही हूँ यह अच्छे से भुन रहा है यहाँ पर मैंने दिया है एक मीडियम साइज का प्यास इसे भी बारिक बारिक काट लेना है देखिए प्यास और लेसुन डालना ओप्शनल है लेकिन डालेंगे ना तो स्वाथ बहुत बढ़ जाएगा इसी पीच हमारा बैगन पूरी तरह से भुन चुका है इसे आज से हटा देते हूँ अब यहाँ पर मैंने लिये हैं दो मीडियम साइज के आलू और दो देशी टमाटर इन पर भी सरसों के तेल की कोटिंग कर रहे हूँ आलू और टमाटरों को भी भूनने के लिए आज़ पर चढ़ा दिया है आप चाहें तो आलू में भी स्लिक लगा कर भून सकते हैं जिससे वे जल्दी भून जाएंगे आलू और टमाटरों को भी पलटते हुई हमें सेखना है अगर आपके पास भूनने की बड़ी बाली जाली होना तो इखटे ही सारी सबजियां भून जाएंगे चले यहां बैगन को छील लेती हूँ हाथों की साहता से भी कर सकते हैं और ज्यादा गरम लगे तो चाकू की मदद ले सकते हैं यहां पर बैगन का मैंने कैप ःटा दिया लहसुन भी बड़े प्यारे भून गए हैं यहां पर अगर आप बैगन की बीजों को असानी से हटा सकते हैं तो उन्हें हटाते चलिए बैंगन के बीच पचने में थोड़ी मुश्किल करते हैं तो अगर कुछ बीजों को आसानी से हटाया जा सकता है तो उन्हें हटाते जाएगे कुछ बीच तो अब्विस तो उसमें रहेंगे ही वो खाने में एक क्रंच भी एड़ करेंगे बैंगन को इस तरह से रफली मैश कर लीजिए अच्छे बैंगन खरीदने की एक टिप बताती हो जबी भी आप इतने बड़े साइस का बैंगन देना तो आकार के हिसाब से उसका वेट कमपेरिटिवली कम होना चाहिए तो ऐसे बैंगन में बीज कम मात्रा में मिलते हैं जिन बैंगनों का वेट बहुत ज़्यादा होता है उसमें मान दियें कि बीज बहुत ज़्यादा होंगे तो उन्हें अवाइड कीजेगा टमाटर अच्छी तरह से भुन गए हैं इन्हें हटा रही हूँ आलों के लिए थोड़ा टाइम और लगेगा अमोमन 5-7 मिनिट में आलो भी अच्छे से भुन जाते हैं टमाटरों की भी स्किन बहुत आसानी से निकल जाएगी इसे हटा देना है आलो में चाकू आसानी से चला जा रहा है यह पग गए हैं इन्हें भी निकाल लेते हैं अब इन आलों का भी छिलका हटा देंगे थोड़े गरम है इस समय आप चाहें तो हल्का सा ठंडा होने के बाद इसका छिलका हटा है आप चाहें तो भुने हुए आलो और टमाटरों की जगे उबले हुए आलो और फ्रेश टमाटर को भी बारी काट कर ले सकते हैं लेकिन जो स्वाध और स्मोकिनेस भुने हुए टमाटरों और आलो का होगा ना उसका कोई कंपैरेजन नहीं है यह थोड़ा सा काला पन भुने हुए सबजियों पर छीलने के बाद रह जाता है ना इन्हें रहने दीजिए यह बहुत अच्छा स्मूकी फ्रेवर एट करता है अब यहां पर मैंने ली है ठे सारी हरी धनिया हरी धनिया आखरी में काट रही हूँ क्योंकि इसकी ताज़गी को मुझे बरकरा रखना है ताजी हरीधनिया भी रेडी है अब आलूओं को कर रही हूँ मैशर की सहायता से मैश क्योंकि काफी गरम है आलूओं से हमें चोखे में टेक्स्चर के साथ साथ एक बाइंडिंग भी मिलेगी अब इन सभी सब्जियों को हाथ की सहायता से मैं अच्छे से मिलाओंगी हाथ से मसलने पर सब्जियों का स्वाद और खुश्बू एक दूसरे में अच्छी तरह से इन्फ्यूज हो जाएंगी तो जो काम हाथ कर सकता है वो चमश नहीं कर सकता अब यहाँ पर मैं बाकी फ्रेश कटी हुई सब्जियां अट कर रही हूँ प्याज, अद्रक, हरी मेची और हरा धनिया अगर आप प्याज डाल रहे हैं तो चोखा सर्व करने से जस्ट पहले ही प्याज को मिलाईए नहीं तो अगर आपने पहले से ही प्याज मिला कर रख दिया तो प्याज अपना कमाल दिखा देगा और चोखे की फ्रेशनेस को कम कर देगा सबी चीजों को अच्छे से मिला देना है अब एक छोटा चमश भुना जीरा पाउडर इसमें मैं मिला रही हूँ साथ ही स्वादानुसार नमक सबजियां अभी भी कर्म हैं तो भुने जीरे का फ्रेग्रेंस बहुत अच्छे से अपने में समालेंगे अब एक जादूरी अलिमेंट और वो है एक से देर चमश सरसूं का तेल चोखा एकदम जन्नात लगना चाहिए खाते ही नाग से मुझत सरसूं के तेल की खुजबू एकदम फैर जाने चाहिए यह ना सिर्फ चोखे में चमक लाएगा बलकि चोखे को उसका और्थेंटिक स्वाद और खुजबू भी प्रतान करेगा इसे टेस्ट करिएगा इसे आप ऐसे ही खा जाना चाहेंगे तीन से चार लोगों के लिए यह कॉंटिटी सफिशेंट है तो चाहे लिख्टी के साथ सर्व करें रोटियों या परांथों के साथ चोखा बनकर तयार हैं एंजॉय करिए ऑथेंटिक चोखा मिलूंगे आपसे अगले वीडियो में धन्यवाद नमस्ते